नमस्कार। मन में बहुत गलत गलत विचार आते हैं, मन फ्रस्ट्रेशन से भरा हुआ रहता है, मन ऐसा करता है कि सुसाइड कर ले, ऐसा मन करता है कि चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरे की गुमनामी में खोए हुए हैं। मन ऐसा करता है कि सारी दुनिया खुशियां मना रही और आप अंदर से अंदर ही दुखी मना रहे हो। आप पांच व्यक्तियों के साथ में खड़े हो, पांच व्यक्ति हंस रहे हैं और अच्छी बातें कर रहे हैं, आप भी उनके साथ में बात कर रहे हो, लेकिन आपका मन कहीं और है, आपका मन उस जगह नहीं है, आपका मन अंदर ही अंदर कचोट रहा है। हर इंसान के जीवन में ऐसा दौर आता है जब मन में गलत विचार आते हैं, जब मन में गंदे विचार आते हैं, जब मन बिल्कुल उदास, हताश और निराश होता है। मन में गंदे विचारों को आने से कैसे रोकें, मन में अच्छे विचार कैसे लाएं? हर इंसान इसी सरकमस्टांसेस में फंसा हुआ रहता है, इसी दुविधा में फंसा रहता है कि मन में अच्छे विचार कैसे लाएं और इन बैड व्यू से, मतलब गंदे विचारों से कैसे अपने माइंड को फ्री करें। आपको भी अगर मन से गंदे विचार हटाना हो ना, तो ये चार बातें आप याद कर लें। नंबर वन, अपनी भावनाओं को व्यक्त करें। आपके अंदर जो इमोशंस प्रकट हो रहे हैं, जो इमोशंस आपके अंदर घुट रहे हैं, उन इमोशंस को किसी से शेयर करें। नॉट टू बी पॉइंट, किसी से शेयर करें, लेकिन ध्यान रखना शेयर उसी व्यक्ति से करना जो आपका खास हो, जिस पे आप बिलीव करते हो। अगर आप हर किसी से शेयर कर लोगे ना आपकी भावनाएं, तो वह व्यक्ति हो सकता है मैं भी वह दूसरों के सामने आपका जोक करे, आपकी मजाक उड़ाए, आपके इमोशंस का मजाक उड़ाए। ऐसे व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति के सामने कभी भी अपने इमोशंस जाहिर मत करना, वरना आप उसके सामने तो अपने अच्छा समझकर उसको अपने इमोशंस बताओगे, अपनी भावनाएं बताओगे, लेकिन वही भावनाएं जब वो दूसरों के सामने कहेगा आपकी भावनाएं, तो आपकी मजाक उड़ेगी। इसलिए अपनी भावनाएं व्यक्त करो, अपने इमोशंस व्यक्त करो ना, तो आपके किसी रिलायबल पर्सन के सामने अपने इमोशन व्यक्त करना, बाकी किसी के सामने मत करना। अतीत को भूलें और भविष्य की के बारे में सोचें, वर्तमान के बारे में सोचें। बहुत से लोग अतीत को याद कर कर मन में दुखी होते रहते हैं, मन में गंदे विचार लाते रहते हैं कि अतीत में मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने वैसा क्यों किया, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो आज ऐसा नहीं होता। They recall in his mind past things. Why? आप प्रेजेंट में जिए, अतीत में जो बीत गया जो बीत गया। No one can change your past. आप अपना प्रेजेंट चेंज कर सकते हो, आप अपना फ्यूचर चेंज कर सकते हो, इफ यू हैव एबिलिटी. आपके पास में कितनी अच्छी एबिलिटी है, आप कितने अच्छे स्ट्रोंग हो, लेकिन एक बात ध्यान रखना, you can never change your past. It's truth and fact, you can never change your past. इसलिए अतीत की यादों को याद करके क्यों रोना? बहुत से लोग अतीत की यादों को याद करके रोते रहते हैं, बस मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने ऐसा क्यों किया। आप ऐसा मत करना। आप ऐसा नहीं करोगे ना तो दिमाग में गंदे विचार नहीं आएंगे। जिस परेशानी की वजह से आपके दिमाग में गंदे विचार आ रहे हैं, आपके दिमाग में तरह तरह के विचार आ रहे हैं, उस परेशानी को, उस ट्रबल को, उस डिफिकल्टी को दूर करने की कोशिश करें। आप उस परेशानी से जितना ज़्यादा दूर भागोगे ना, उतने ज़्यादा गंदे विचार, गलत विचार आपके दिमाग में आते जाएंगे। जितना हो सके उस जो परेशानी की वजह से आपका माइंड डिस्टर्ब हो रहा है ना, उस ट्रबल को रिमूव करें अपने माइंड से और दूर करें, तभी आपके दिमाग से गंदे विचार आना बंद होंगे और अच्छे विचार आपके दिमाग में आएंगे। मन को किसी काम में लगाए। अधिकतर इंसान क्या होता है, जो इंसान फ्री होते हैं, जिस इंसान के पास कुछ काम, काम नहीं होता है ना, उनके दिमाग में ही अधिकतर गंदे विचार आते हैं, अधिकतर गलत विचार आते हैं। अपने आप को हमेशा बिजी रखें। आप अपने आप को जितना बिजी रखोगे ना, आपको गंदे विचार के बारे में सोचने का टाइम ही नहीं मिलेगा, आपको गलत विचार के बारे में सोचने का भी टाइम नहीं मिलेगा। अपने आप को इतना बिजी कर लो कि बस अपने लिए भी फुर्सत ना रहे, तो फिर आपको ऐसे सोचने के लिए फुर्सत कहां से मिलेगी? इसलिए चार बातें आप फॉलो करना, आपके दिमाग में गंदे विचार, गलत विचार आना बंद हो जाएंगे।